अगर आप मैट्रिक पास हैं और सरकारी नौकरी करना चाहते हैं फोज में जाना चाहते हैं तो अच्छा उसर है पांच सेप्टेंबर दोहजार चौबी से आप अपलाई कर सकते हैं SSC Constable JDK Vacancy यानि के Central Armed Police Forces BSF, CRPF, CSF, ITBP, Assam Rifle, NIA ऐसे फोर्सों में अगर आप जाना चाहते हैं सिपाई के बद पर तो आप अपलाई कर सकते हैं SSC के वेब साइट पर जाना है आपको SSC.gov.in पर और 5 सेप्टेंबर से लेकर के 14 अक्टोबर के बीच तक आपको अपलाई कर देना है आए इस वेकेंसी के बारे में हम जानते हैं पूरे विस्तार से अगर आप इस वेकेंसी को बना चाते हैं तो वीडियो आपके लिए ही बना हुआ है चलिए देदेदर हम पूरे इसकी जो ये पीडियेफ है ये SSC.gov.in से डाउनोड किये हैं मैंने SSC ने इस पूरे वेकेंसी के डिटेल में जाकरके इस पूरे वेकेंसी को SSC ने बनाया है 73 pages की ये PDF है 73 pages की तो हम इसमें से जो खास-खास बात आपके लिए है वो च्छांट के देंगे देखिए यह डिपार्टमेंट है जिसमें आपका जॉइनिंग होगा वो है BSF Border Security Force CISF Central Industrial Security Force CRPF Central Reserve Police Force ITBP Indo-Tibetan Border Police SSB सशर्ष्ट सीमाबल SSF Secretariat Security Force और Rifleman की पद होती है सशर्ष्ट सीमाबल में असम रैफाल में उसके लिए इसके अलावा Narcotics Control Bureau इसमें सिपाई का पद है तो यह जो एक्जाम होगा इसमें यह आपको Computer Based Exam होगा जैसे CBE कहते हैं उसके बाद Physical Standard Test होगा फिर उसके बाद Physical Efficiency Test होगा और Last में जो आप पास करते चले जाएंगा तो Medical Examination होगा उसी वक्त आपका Document Verification भी लिया जाएगा दोस्तों जो Computer Based Exam होगा वो Hindi और English और Hindi के लावा तेरा और भी Regional Languages हैं उसमें भी होगा जिसमें उर्दू भी शामिल है बेंगाली शामिल है असामिल है इसमें आपको असामिज, बेंगली, गुजराथी, कनड़ा, कॉंकरनी, मलियालं, मनिपूरी, मराथी, औरिया, पंजाबी, तमिल, तेल्गू और उर्दू शामिल है आप इसमें भी पूरे एक्जाम को दे सकते हैं जो CB, Computer Based Exam होगा इसके बाद जो आपके काम के बाद है वो ये है कि कुछ वेकेंसी को Border Guarding District के लिए और Militancy या नकसल एफेक्टेट डिस्टिक के लिए Reserve कर दिया गया है जो शब्द का इस्तमाल किया है वो है Reserve, Reserve कर दिया किया है इन डिस्टिक के लिए ही, Reserve for the candidates of these districts only, जैसे कि किशनगंज है बिहार में, वो Border District है, तो कुछ एक सीट किशनगंज के ब बच्चे होंगे, अपलाई करेंगे, उनका बिहार की जतने भी Border Guarding District है, उनके बीच में कम्पेटेशन होगा, वैसे यह वेकेंसी All India Nature की है, लेकिन उनको All India में जो बच्चे है, उन से कम्पीट नहीं करना है, जो Border Guarding District के बच्चे है, उन से कम्पीट करना है, जो बिहार में तो यह आपको स्टेट वाइस जो है, वैकेंसी Border Guarding District के लिए, सेगर्गेट की वी है, अलग की वी है, तो यहाँ पे इनको बहुत छूट मिलेगा, कट अफ मार्क बहुत ही निची जाता है, ज़रूर भरे हैं, चलि आगे जानते हैं इस वैकेंसी के बारे में, इसमें दो त 21,700 लेकर के 79,100 की बेसिक पे है, वो है, तोटल वैकेंसी केतनी है, टोटल वैकेंसी है, 49,481 चीक है, इसमें से मेल कंडरेट के लिए है 35,612 और फीमेल के लिए है 3,879 और इसमें फोर्स वाइस भी अलग लग दिया हुआ है, सबसे जादा वैकेंसी जो है, वो बेस अफ की है, मेल फीमेल मिला करके, उसके बाद नंबर आता है CSF का, फे CRPF का, SSB, ITBP, असमर एफोर SSB, और NCB की सिर्फ 22 वैकेंसी है, 11 लड़कों के लिए और 11 लड़कियों के लिए, अगली बात, एज लिमिर कितने होगी, तेकि एज की जो काउंटिंग होगी, वो 2025 के एक जनवर चाहिए, तो कब होना चाहिए, एक दो जनवरी 2002 से पहले का आपका डिट बर्त नहीं होना चाहिए, और एक जनवरी 2000 से बाद का नहीं होना चाहिए, इन दोनों के बीच में आपका होना चाहिए, SC को और ST को पांच साल के छूट मिलेगी, एज में, OBC को तीन साल के छूट म OBC वगरे के लिए अपलाई करता है कि मैं OBC हूँ तो उसे यह ध्यान रखना है कि वो creamy layer के अंदर में नहीं आना चाहिए नन creamy layer का certificate उसको produce करना पड़ेगा OBC के लिए जो claim करने वाले हैं आप जाती के लिए EWS जो है वो जरूर ensure करें EWS के उनके पास income और asset certificate income and asset certificate इनके पास होना चाहिए financial air 24-25 का चाहिए income and asset certificate चलिए डो मिसाइल certificate होना चाहिए आपके पास हमेशा याद रखिए उसके बिना आप आप किस state के हैं किस district के हैं वह आपको करने के लिए जरूर चाहिए अब सटिफेक्ट के बारे में हम और बाद में डेटेल से बात करेंगा चाहिए एक जनवरी 2035 से पहले पहले आपका matriculation यादिक दसवी पास का certificate आपके पास होना चाहिए इसके इसके अलावा तो सी सर्टिफिकेट वाले को 5% की चूर बोनस मार्क्स मिलेगा और बी वाले को 3% का बोनस मिलेगा और ए वाले को 2% का बोनस मिलेगा अब यह आपको आगे बताई देते हैं इसकी सब्जेक्ट में कितने questions हैं कितने numbers हैं तो total marks कितना है तो उसका percentage निकाल के हम पता करते हैं जब document verification होगा तब आपको उस वक्षाटा जाएगा कि आप उसके लिए eligible हैं या नहीं हैं चली कैसे apply करना है SSC.gov.in के website पे आपको जाना है और वहां पे आपको registration करना है और आपने apply करना है कुछ खास चीज़ों आपको ध्यान रखने हैं वह याद रखिए अब जो है आपक चमा किजीगा तो मैं यह कह रहा था कि अब जो नया तरीका चल रहा है वो क्या है कि आप जब apply करेंगे online उसी वक्त आपका फोटो लिया जाएगा फोटो पहले से लेकर कि आपको upload नहीं करना उसके लिए क्या है कि आपको camera के आगे बैठीगा और या mobile से आपको फोटो लि नीचे camera नहीं होना चाहिए कोशिश कीजिएगा और जब आप फोटो कीचिएगा तो एक लाल लंका rectangular area आएगा उसके अंदर में आपका face आना चाहिए ना बहुत नस्दीक रहिएगा ज्यादा दूर रहिएगा और सबसे खास बात कि आया है कि फोटो लेने के time में आपने क किस तरह का होना चाहिए वीडियो के लास्ट में यह वीडियो बहुत important है यह मत सुची है कि इतनी से आपका काम चल जाएगा पूरा वीडियो आपको देखना है लास्ट तक यूंकि इसमें आपको पूरी जानकरी कूट कूट के हमने डाली है चलिए आगे बढ़ते हैं जो जो चवराई है जो आपका सिगनेशर का वो 6 cm चवरा होना चाहिए और 2 cm की हाइट 2 x 6 जो हो गया इसके बीच में आपका होना चाहिए और उसकी रिजलेशन भी 300 dpi इप्रेशन पर इंच होना चाहिए इसके बारे में भी मैं लास्ट में आपको विट फोटो देखा दूँ है लेकिन S.E.S.T. और Women Candidate के लिए ये माफ कर दी गई है अगली बात Online Application कब से कर सकते हैं Online Application आप 5 November से स्टार्ट कर सकते हैं ठीक है आओ समा किजगा ये जो आप्फ फर्म भरेंगे और फर्म भरने में कोई गलती हो जाती है तो उसमें जो करक्शन करना है उसके लिए जो विंडो खुलेगा वो है 5 November को और ये 7 November को बंद हो जाएगा जिनके दो दिन की बीच में आपको को करक्शन है तो करनी है 5 November से 7 November के ब अब बता दो मैं आगे भी विडियो में बता दो मैं आपको कि पहली बार आप जब करेक्शन कीजिएगा तो आपसे फाइन लिया जाएगा 200 रुपए और आपने एक बार करेक्शन कर लिए फिर आपको याद आ रहे तो यह और रहे गया फिर आपने छे तारी को दोबरा क्रे करने वाले को 500 रुपए का फाइन देना पड़ेगा करेक्शन चार्ज सेंटर और एक्जामनेशन बिहार के लिए जो है जो सेंटर अफ एक्जामनेशन है बागलपूर दरवंगा मुदफरपूर पतना और पुर्णिया है इसमें से आपको तीन आपसे मांगा जाएगा मैं आपको पहले ही बता दिया चली कंप्यूर पेशन कैसा होगा क्या होगा इसमें आपको अब्जेक्टिव टाइप पेपर आएगा जिसमें अश्ची कोश्चन होंगे हर कोश्चन के लिए दो माक्स को का तो होगी आपको एक सो साथ नमबर तो एन्सीजी वाले जो इसमें आपको टोल होगे असी कोश्चन और गुना दो एक सो साथ नमबर मिल जाएगा आपको और साथ मिनट की अंदर में आपको को इसे सारा का सारा हल कर देना है असी कोश्चन के लिए आपको साथ मिनट दिये जा रहे हैं आगे बढ़िए कोश्चन आपका इंग्लिश हिंदी के लावत तेरा लेंग्वेज में आएगा जिसमें आपको जो मैंने पहले भी कबर किया था असामीज बेंगली गुजराती के लिए आपका 0.25 मार्क्स काट लिया जाएगा तो ध्यान देना है एंसर देने के टाइम में जो टेंटेटिव एंसर कीज है यह आपके एक्जाम कनेट होने के बाद एससी वेबसाइट पे डाल जाएगी अगर आपको उससे आपका मिलाते हैं और आपको लगता है कि कोशन होंगे वह मैट्रिकुलेशन लेबल की होंगे तेंथ के स्टेंडर का होगा इसलिए आप आराम से इसमें कर सकते हैं स्लेबस कैसा होगा सिलेबस देखिए आप वीडियो को पाउस करके देख लिजेगा जनल इंटेलिजन्स और रिजिदिंग का यह रहा जनल नोलेज और जनल अवर्णिस का स्लेबस यह है पाउस करके देख लिजेगा प्लीज अलेमेंटर मैटमेटिक के लिए और इंटिक लिए सथ यह आपका है अब आते हम फिजिकल टेस्ट के लिए पी एस टी इनके फिजिकल स्टेंडर्ड टेस्ट और पीटी फिजिकल एपिसिंसी टे ओके आगे चलते हैं आएए आपका जो है यह फिजिकल एफिशिंसी टेस्ट वो कैसा होगा लर्कों को 5 किलो मिटर दाओना है 24 मिनट के अंदर में और लड़कियों को 1.6 किलो मिटर सबी लरकियों के लिए SD के लिए है हाइट में लरकों की हाइट 162.5 cm होगी तो चल जाएगा काम और लरकियों के लिए 150 cm के भी अगर हाइट है SD की तो उनका काम चल जाएगा वो इलिजबल है सीना 80 cm आपका नॉर्मल होना चाहिए और 5 cm फूलना चाहिए, अगर नहीं होता है तो gym join कीजिए, weightlifting कीजिए और अपने सीने को बनाईए, सीना फूलना बे ज़रूर ये 5 cm वो ध्यान देजएगा प्रपर टेक्निक आपकी सांस के फूलाने की होने चाहिए, उसके पैक्टिस करनी पर यागा नहीं फूलता है आपका तो मेरा weight जदन आप गया या मशीन खराब है तो आपको उसी दिन वहीं पर अपील करना है जो वहां पर एक अफसर होंगे उसको बोलेंगे प्रिजाइडिंग अफसर उनको आपने बताना है कि मैंना अपील करना है और फिर वह आपको जो आपको आपका अपीलत अथोर्टी हो होगा उस समय आपके पास मैक्टे का सर्टिफिकेट होना चाइए जिससे आपका और नाम और क्वालिफिक्षन का प्रूफ होगा domicile certificate चाहिए ताकि आप कहां district के हैं किस state के हैं वो आपका पता लगे और अगर आप NCC का claim करते हैं तो आपका NCC का certificate होना जरूरी है अनिवार यह है अगे चलिए काम की बाते हमारे लिए और इसमें क्या है हाँ जब आप exam के लिए जाएगा तो आपका admission certificate जो है या admit card बोलिए उसके इलावा आपके साथ दो passport size photo होना चाहिए और एक ID proof होना चाहिए जिसमें आपका date of birth लिखावा हो अब ID proof में क्या होगा तो आपका आथार card हो सकता है उसका print out ले आईएगा या आथा card लेके जाहिए voter ID card या driving lessons pen card या university या college से अगर issue या आईडी card है तो वो भी चलेगा या passport है तो वो भी चलेगा आपका mode of selection unreserved बच्चों को कम से कम 30% number लाना ही पढ़ेंगे पास करने के लिए तकिन उससे को फर्क नहीं पड़ता है आपको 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 मेरिट लिस्ट में आना है यह वालों को मिलेगी दो परसने के जोटी मैंने आपको पहले भी थोड़ा सा बता दिया है मेर और फिमेल कंड़िट जो भी हैं जो पीस्टी पीटी क्वालिफाई करेंगे और शॉर्ट लिस्टिट किये जाएंगे यह वालों के आपने स्टेट वाइस और एरिया वार्ड और कैटेगरी वाइस अलग अलग उनका मेरिट बनेगा तो कि यह एक्जाम ने तोर पर आपको बेस पर पनेगा जिसे माल लिए बॉडर गार्डिंग डिस्टिक के बच्चों को बॉडर गार्डिंग डिस्टिक के अंदर में जैनरल से एस्टी ओबी सी के इसाफ सो उनका अलग अलग करेग्राइशन होगा चलिए आगे यह फोर्स हैं आठ जिनका आपने और ऑफ प्रियोटी बनाना है आवे पहला च्वाइश अगर देना चाहें तो स्सेएस्ट पर सकते हैं कि यह क्या है कि एएएपोर्ट में डूटी होती है तो आपके लाइफ इजी रहेगी हम ऐसा मेट्व सिटि में रएगा आगे बढ़ते हैं आगे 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 तो आगे जी हां जो के लिए जो कट ऑफ बनेगा वहां पर रखा जाएगा मालिये के 900 सीट रखी गई है बोरगानी डिस्टिंग के लिए और 900 बच्चे आप से जज़ा नंबर लेकिया गए तो अब आपको जनरल करेरी में टाल दिया जाएगा ओके आगे चलिए आगे चलिए क्या है खास आपके लिए इस पूरी वेकंसी में कुछ एक और खास बात बची है बने रही है चुकि फ़र बाद में अफसोस नहीं होना चाहिए कि मैंने देखा नहीं है तो ये कुछ एक गाइड लाइन्स हैं एससी के तरफ से वो है लेकिन हम जिस्टिस की तिलास कर रहे हैं वह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वहीं ठीके रही है मैंने अंडरलाइन कर रखा है आपको बताने के लिए खास बात है ये दो-चार मिट जो आप दे रहे हैं या आपके लिए बहूत फाइदे मन्द है वेकंसी के बारे में cutting कर लिए 6 cm by 2 cm का 6 cm चोड़ा होगा 2 cm उंशा होगा इसके अंदर आपने sign करना है इस तरह से इस box का 80% cover हो जाए कुछ एक उसके example हम आपको दिखाएंगे देखिए यह है सही तरीका signature करने का पूरा box को cover कर लिया अब reject कैसे होगा इस box में किनारे में आपने sign कर दिया वर्टिकल कर दिया अब यहां देखिए चोटे से कौना सब पूना में कर दिया या आपने इसको गुमा करके horizontal नहीं करके आपने कागज को vertical कर दिया और horizontal में sign कर दिया जो इस तरह का है तो यह भी आपका खतम हो जाएगा या चोटे मोटे आपने sign कर दिया तो काम चलेगा नहीं तो आपने यहां रखना है कि sign आपका चाहिए साफ सो तरह फोटो पिछे white background और नॉमल बैक्राउंड और शर्ट पहना वापने हो अगर आपने नीचे से फोटो ले लिया तो आप रिजक्ट हो जाएगे साइट से आया है तो भी होगा या लाइट ठीक नहीं तो रिजक्ट हो जाएगा तो भजाएगा तो सेल्फी टाइप का साइट से लिया तो रिजक्ट हो जाएगा यह अपने महत्पून महत्मन बात है ध्यान देना है नोटिफिक्शन में ही सारे सर्टिफिकर्स दिये हुए हैं एक दो बात और रहे गई है वह प्लीज कवर कर लीजिए यह है इस यह जो डिस्टिक्स है यह आपको बिहार के डिस्टिक्स है जो बॉर्डर गार्डिंग डिस्टिक्स में आते हैं और वेस्ट बंगाल वाले हमारे बगल्म पढ़ते हैं वह भी द्यान दें वेस्ट बंगाल के लिए साउथ 24 परगनास नजिया मुषदाबाद माल्दा तक्षिंज नाचपूर उत्तर दिनाचपूर दार जिलिंगे स्ली गूरी वर जलाका जो है यह जल्पाई गूरी कुछ वियार अलिपूर दौर यह सब बॉर्डर कार्णिंग डिस्टिक में हैं तो उनको बहुत छूट मिलेगा छूट को आपने एवैल करना है छोड़ना नहीं है चलिए तो यह था हमारा एक चोटा से वीडियो जिसमें हमने कोशिश की आपको यह बताने कि अब एक बार दोब सब्सक्राइब नहीं हो पारा है तो फंद्रा तक आप फी पेमेंट कर सकते हैं करेक्शन करने के लिए पांच नवंबर से लिकरके साथ नौंबर तक दो दिन आपको दिया जाएगा कुछ भी गल्ती होता आप में करेक्शन कर सकते हैं तो वैकेंसे बहुत अच्छी है विजिटल तरीके से होती है आउनलाइन आफलाइन दोने क्लास की वेवस्तावाने पास है तो मैं हूँ आपके दोस्त मौहमद जहौर अच्छा लगाओ तो जरूर वीडियो को शेयर कीजेगा जय है